तो भाईयों और भेनों हम आपको लेकर चलते हैं एक ऐसे आशिक के पास जिसका दिल तूट चुका है चकना चूर हो चुका है और उसी गम जदा हालाप में हम उसका इंटर्व्यू लेने पहुचे हैं और इन गम जदा आशिक का नाम है मिश्टर क्या नाम है मिश्ट्रaries आशٹर आशिक अपने नाम क्या है चुनू अलवेला गश्रस एंग कुछ बाया करेंगे अपनी है कि क्या समझेंगे मेरा गम ये जमाने computer क्या समझेंगे मेरगं ये जमाने वाले हम ने सही है चोक क्या बात है किस ने दिल टोड़ा या कि काली घटा छुप पूछ कि सब्सक्राइब काली घटा सी चैचा तुम भी सुनरो इंटर्व्यू चब लाए कि काली टोड़ति अच्टा को वह यही तिखा दें जब चैचा को भी तिखा दें जब चैचा जी आना चहिए चचा जो देख ली कि चचा मवद है चचा लग रहा है चचा बहरे हो गए है आशुक मवद है आगे काली घटाओं पर आ जाए है काली घटा से जुल्ख थी फोटो के नी लाली थी हमने जिसको जा वो किसी और की घरवाल में प्रभू यह तो सत्या नास हो गया आप किसी और क पाई होई एक और तो मैं एक लड़की खुब पांच वार प्रभूस कियो कि उसे मेरी चखल अच्छा क्या कमी है आपकी शकल में आपकी शकल तो अच्छी खासी है दो आक हैं नाग है मू है सब कुस तो है जो बीडी पीचा था मूह से बीडी फसल गोली तो आप बीडी छ जो आपकी श्यावाज निकलती है क्या आवाज निकलती है सायर महदे बोवी बता दीजी आशिक महदे दिली की लड़किया नहीं जैविली नागी है जो यूपी बिहार से आए हुए लगों डस रेपी है अच्छी है बड़ा दुख होता है अपने जैसे और लड़को साथ-पांच को जो दारू पीके विया पीके दर दर नाले के पास पढ़े वहते हैं इतनी तकलीफ होती है तो आप उन्हें अपनी टोली में शामिल कर लीजी वह भी आपकी तरह पानी पीपीके दारू के नसे में डूप जाएंगे किसी और को साथ लेकर हम क्या चलेंगे किसी और को साथ लेकर हम क्या चलेंगे हमारा पेले का अलग कारवान क्या बात है क्या बात है मिश्टर आशिक यह शायरान अंदाज आपको बच्पन से ही रहा है या फिर यह आपका दिल तूटने के बाद ऐसा हुआ है आपने रॉक ये मोवी में चीज है कि लड़की उसमें एक खटारा भाई के उन्होंने हिरो कुसे कहता है कि जब दिल तूटता है उसके तार जंजना जाते हैं तब एक दढ़ दर्द के उत्पतिग होती है पैदा होता है वहां से शायरी पैदा होती है अच्छा तो आपके दिल के तार जंजना गए है और अब शायरी पैदा हो चुकी है तो आपके जो दिल तूटने का असली कारण है बो कारण क्या है क्या उसे बया नहीं करेंगे या मेरे लाल रहन का स्कूटर वो कमीनी धिंचकुजा चुनाते है कमीनी आप उसे प्या नहीं और तीन बार किसी ओर लड़की के साथ पकड़े जाने पर उसने मेरी वो फटाई की कि मेरो देर इस्टेटिकर पर मैं आपको संच बता करूं है सच्छी लटना है उसने मेरे लाल रहन की स्कूटर चला है उसके सफेद पेंड करके इस पे गाना बना लिया बिलो का शूटर हाई मेरे स्कूटर बिलो का शूटर हाई मेरे स्कूटर गाना चल भी लिया अच्छी वाथ एक गाना और है उसका कोई तो इसने मेरे मोबैल चुरा के गाना उना था सेल्फी कीच के उसने गाया के संफी मैंने दे लिया आज सेल्फी मैंने ले लिया अच्छा है हमें तो आप डिक्सिनरी नहीं है, आपके पास डिक्सिनरी में देख लेते हैं? हम तो इस बीडान सारफ पर पड़े रहते हैं, अपने आप से कुछ बाते करते रहते हैं, मैं और मेरी तनाई अकसर यह बाते करते हैं तो इस इंटर्व्यू के अंतिम चरवर में आप क्या कहना चाहेंगे? आप क्या चाहते हैं एक यह इसक क्या है, इश्क करना चाहिए आशिकों को या फिर ऐसे ही इसक क्या करना चाहिए जिंदी में, क्या experience आपका इश्क को लेकर? बस एक गुजारिश करमा चाहता है, हाँ हाँ बोलिये, बोलिये, कि मेरे जैसे, और तमाम तरह के लोग, जिनका दिल तूटा है, ऐसे लोग की एक संस्था बनाई से है, जिसमें ऐसे लोग, जिनके पास सड़क पे लोटने का नाले के पास पढ़े रहने का इक विशुश और उस संस्था में, लोग अपनी मर्जी से आएं, और उन लड़कों को, उन लोजवानों को दारू डोनेट करें, दारू दान करें, ताकि वो बारू पीकर मेरे उनको ठा सके, और मेरे जैसी, मेरे जैसी तो मैं नहीं काँगा, उसके आसपास की, और से थोड़ी मीची कम ऐसी शाहिरी कुछ लिख पाएं, जिससे की विप्यास बन पाएं, शाहिरी हो करें, ठीक है, आशिक मावद है, बहुत बहुत धन्यवाद, भगवान करें, आपका दिल तूटता रहें, और आप यूही साहिरियां करते रहें, थैंक यू, वेरी मच्छ